जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। मैं हूं डॉक्टर देव, स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल।
मैं हूं राजेश। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। आशा करेंगे दोस्तों पसंद आएगा, और पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा।
और चैनल पर पहली बार आए, सब्सक्राइब नहीं किया तो साथ में सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।
चलिए स्टार्ट करते हैं।
बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर Sheikh Hasina वाजिद जो हैं वो दोबारा इंडिया आ रही हैं।
जिस तरीके से एक सेरेमनी हुई और गार्ड ऑफ ऑनर सो वो भी बहुत खूबसूरत था।
दिया गया, बिल्कुल।
इस वक्त बांग्लादेश की मईशत का जो हजम है वो चार सौ चौवन अरब डॉलर है, जबकि pakistan की मईशत का हजम तीन सौ चालीस अरब डॉलर है।
हसीना वाजिद इंडिया पहुंच रही हैं, डॉक्टर जयशंकर श्रीलंका पहुंच रहे हैं। डॉक्टर साहब, आपको लग रहा है कि इंडिया जो है वो अपनी नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी में कहीं pakistan को भी लेके आएगा?
बांग्लादेश की टोटल आबादी तकरीबन कोई बीस करोड़ के करीब है और वहाँ पे फी कस आमदनी जो है वो हमसे ज़्यादा है।
आपको याद होगा अभी पिछले हफ्ते दस दिन पहले ही तो वो इंडिया में आई थी।
शहरी के ऊपर तौहीन मजहब का इल्ज़ाम लगाया और उसके बाद उसको गिरफ्तार कर लिया गया था, लेकिन फिर पुरतशद्दुद हुजूम थाने के अंदर घुसा।
नरेंद्र मोदी जो है वो उनके हाथ में दलाई लामा आ चुके हैं और ये जो तिब्बतन पार्लियामेंट इन एग्जाइल है ये इंडिया के पास एक पॉलिटिकल डिप्लोमेटिक पत्ता है।
उसको कस्टडी से बाहर निकलवाया, उसको सड़कों पर घसीटा, तशद्दुद किया, बरहना किया और जला दिया।
बट द क्वेश्चन इज कि इंडिया की जो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है वो एक्टिव है,
यानी कि हमने तो अपने हाथों से अपनी तबाही की है इस मुल्क में पिछले पचहत्तर सालों में।
इसीलिए देखें ये एक पहला विज़िट है, स्टेट विज़िट है, और इसीलिए इसको इस पैमाने पे शायद थोड़ी हाइप क्रिएट की जा रही है और बड़े पैमाने पे वेलकम किया जा रहा है।
नमस्ते दोस्तों, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है दोस्तों। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने शनिवार को नई दिल्ली स्थित हैदराबाद हाउस में बांग्लादेश की प्रधानमंत्री Sheikh Hasina के साथ द्विपक्षीय वार्ता की। मोदी सरकार के तीसरी बार सत्ता संभालने के बाद भारत की द्विपक्षीय राजकीय यात्रा पर आई Sheikh Hasina पहली विदेशी अतिथि हैं। उनका शनिवार सुबह राष्ट्रपति भवन के प्रांगण में औपचारिक स्वागत किया गया, उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। आपको यहां बता दें कि Sheikh Hasina प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निमंत्रण पर दो दिवसीय राजकीय यात्रा पर शुक्रवार को भारत पहुंची हैं। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने एक्स पर लिखा, एक विशेष साझेदार का औपचारिक स्वागत। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रपति भवन के प्रांगण में बांग्लादेश की प्रधानमंत्री Sheikh Hasina का स्वागत किया। वह भारत में नई सरकार के गठन के बाद द्विपक्षीय राजकीय यात्रा पर आई पहली अतिथि हैं। Sheikh Hasina और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रपति भवन के प्रांगण में दोनों देशों के मंत्रियों और प्रतिनिधियों से मुलाकात की।
बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर Sheikh Hasina वाजिद जो हैं वो दोबारा इंडिया आ रही हैं। आपको याद होगा अभी पिछले हफ्ते दस दिन पहले ही तो वो इंडिया में आई थी।
और ये सुनने में आया कि नरेंद्र मोदी साहब ने ये इनविटेशन भेजा है उनको और ये स्टेट विज़िट है, ये आम विज़िट नहीं है। इसीलिए देखें ये एक पहला विज़िट है, स्टेट विज़िट है और इसीलिए इसको इस पैमाने पे शायद थोड़ी हाइप क्रिएट की जा रही है और बड़े पैमाने पे वेलकम किया जा रहा है। गो के अगर आप देखें इस वक्त डॉक्टर जयशंकर तो श्रीलंका में हैं, यकीनन वो भी सुबह आ जाएंगे क्योंकि मैं देख रहा था कि वो उनकी तमाम श्रीलंका की लीडरशिप से मुलाकातें हो चुकी हैं। इतनी कोई लंबी फ़्लाइट तो है नहीं है कोलंबो से दिल्ली की, तो वो भी आ जाएंगे कल एंड या आज आ जाएंगे शायद। बट द क्वेश्चन इज़ कि इंडिया की जो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है वो एक्टिव है और इस सिलसिले में ये नज़र आता है कि जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कोशिशें की कि Sheikh Hasina वाजिद दोबारा वज़ीर आज़म बांग्लादेश की बने, वो कोशिशें रंग ला रही हैं। आपको याद होगा कि अमेरिकन्स बड़े अनॉयड थे बंगालियों से, मतलब बांग्लादेश से, कि इस हुकूमत से, Sheikh Hasina वाजिद की हुकूमत से। तो वो एक मिथ जो थी वो उस पर इंडिया बार बार वेस्टर्न ममालिक को कह रहा था कि आप ऐसे ना करें, आप इस तरह ना करें, आप बांग्लादेश को टाइट स्पॉट में, इस डिफ़िकल्ट स्पॉट में ना रखें। और अब ये फॉर एग्जांपल Sheikh Hasina वाजिद जो है वो दोबारा आ रही हैं, इसके मल्टीपल रीजंस हैं। ज़ाहिर बात है ये कोई एक तो वो दुनिया को ये बताना है नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के हवाले से देखा जाए, और ये पंद्रह दिनों में दूसरा ट्रिप है, पंद्रह दिनों में दूसरा ट्रिप है। और अगर आपको याद हो जब मोदी 3.0 की स्वेरिंग इन सेरेमनी थी तो उसमें मौजूद थी। इसका मतलब है कि नरेंद्र मोदी साहब ने पहले ही उनको इनवाइट कर दिया गया था या उसी वक्त उनको इनवाइट कर दिया था कि वो आए। सो बायलैटरल कंसल्टेशंस तो इंडिया और बांग्लादेश की होंगी, ठीक है जी, आ, लेकिन इसके साथ साथ ये लगता है कि there is something important between both the countries. और आपको पता है कि बांग्लादेश जो है वो इंडिया को सपोर्ट करता है strongly, particularly in global south की लीडरशिप के हवाले से। कुछ अर्सा पहले 2023 में आई थिंक एक ग्लोबल साउथ समिट करवाई थी इंडिया ने, उसमें भी उन्होंने पार्टिसिपेट किया था। जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी में भी इंडिया ने बांग्लादेश को इनवाइट किया था। और डिफरेंट लेवल की जो मिनिस्टर लेवल टॉक्स हैं इंडिया और बांग्लादेश की वो ऑलरेडी मौजूद है। इन बांग्लादेश जो है वो जी ट्वेंटी की फॉरेन मिनिस्टर्स मीटिंग में भी आया था। और ये आप समझें कि बहुत सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं बांग्लादेश के अंदर उनको भी फैसिलिटेट कर रहे हैं।
ठीक है जी, वो रेल लिंक के हवाले से हों, पोर्ट रेल लाइन प्रोजेक्ट हों या थर्मल पावर प्लांट हो, बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं। There so there is a there is a there is a long list of these projects which Indians are supporting in Bangladesh और बड़े पैमाने पे वो लगे हुए हैं। अब क्वेश्चन ये है कि आ, मैंने जैसे शुरू में कहा कि नरेंद्र मोदी चाहते थे कि Sheikh Hasina वाजिद पावर में आए और वो इसीलिए चाहते थे कि वो जो एक इंडिया की नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है, गो के आपको पता है कि बांग्लादेश के अंदर इंडिया आउट कैंपेन के नारे भी लगे थे, लेकिन वो एक ज़ाहिर बात है कि इंटरनल मैटर है, लेकिन पूरी दुनिया के सामने ये चीज़ पता चली थी कि नरेंद्र मोदी और भारत की सरकार चाहती है कि वो पावर में आए। इट मीन्स कि इंडिया का इतना असर रसूख मौजूद है अपने इलाके में, अपने मुल्क के अंदर और अपने मुल्क के बाहर, सॉरी, कि वो अगर अपनी मर्जी की लीडरशिप चाहता है वहाँ पे तो it means they have to get so much out of that. So Bangladesh जो है वो अगर मैं वहाँ पे हसीना वाजिद ना आती, वहाँ खालिदा ज़िया की पार्टी आ जाती, तो क्या इम्प्लीकेशंस होनी थी? ज़ाहिर बात है जो कुछ नरेंद्र मोदी अचीव करना चाह रहे थे वो ना होता। दूसरी तरफ आप देखें कि इंडिया जितना ज़्यादा वेस्ट के करीब होता है, ये बांग्लादेश के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। इंडिया जिस तरह मेन स्ट्रीम है वेस्ट के साथ, ये बांग्लादेश के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। ख़ास तौर पे अगर याद हो आपको कि जो अमेरिका के साथ जो एक रफाकत है इंडिया की, अगर फॉर एग्जांपल अगर General Electric and Hindustan Aeronautics Limited जो है वो जेट इंजन इंडिया में बनाना चाहते हैं, तो इंडिया तो समझता है, बांग्लादेश तो समझता है इसमें से हमें भी बहुत कुछ मिल सकता है। अगर बांग्लादेश, अगर इंडिया इस काबिल है कि वो ग्लोबल कंपनीज के साथ इतनी बड़े बड़े मुआहदे कर रहा है, तो ये हमारे लिए भी बड़ा इंपॉर्टेंट है।
जो हमारे पास थैंक यू दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। वीडियो दोस्तों यहाँ पे समाप्त करेंगे, आपसे विदाई लेंगे, मिलेंगे और अपनी वीडियो में आपके साथ। टिल देन जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।